हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं बकचोद फैक्टर। सभी टेक से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम लेकर आए हैं फिर से तोड़ू फोड़ू और एकदम झकास वीडियो। बिना किसी देरी के चलिए सीधे वीडियो के अंदर चलते हैं। How to learn coding, हम कोडिंग कैसे सीखें? आपके मन में भी आया होगा कभी, अगर आप कोडिंग में इंटरेस्टेड है तो, या आपने कहीं देखा या पढ़ा होगा कि कोडिंग के बारे में। आपने भी सॉफ्टवेयर के कंप्यूटर और एप्लीकेशन के बारे में सोचा होगा कि ये कैसे बनती हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं, सिक्स से ट्वेल्थ क्लास या कॉलेज में हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप पढ़ते नहीं हैं तो इस वीडियो को अपने रिलेटिव्स, फ्रेंड्स और अपने बच्चों को शेयर करें, उन्हें भेजें ताकि उन्हें कोडिंग का इंटरेस्ट आ सके, उनमें बढ़ सके। आज हम बात करेंगे कि किस तरह आप कोडिंग की शुरुआत कर सकते हैं। आप सभी को पता होगा कि गवर्नमेंट की न्यू एजुकेशन पॉलिसी में सिक्स क्लास से ही सभी बच्चों को कोडिंग सिखाई जाएगी। इसमें मुझे बहुत सारी खुशी हुई कि हमारे देश में टेक्नोलॉजी की नई बुलंदियाँ छुएगा, पर थोड़ा मैं सैड भी था कि ये सब मेरे टाइम पर क्यों नहीं था। आज मुझे लगने लगा है कि मेरा देश बदल रहा है। तो मैं सोच रहा था मेरा इंटरेस्ट तो है ही कोडिंग में, क्यों ना इस पर वीडियो बनाई जाए। कुछ टिप्स मैं आपको दूंगा ताकि आप कोडिंग में अपने इंटरेस्ट बना सके और इसे सीख सके। अगर स्टार्टिंग की सिक्स सेवन्थ क्लास के बच्चे आप, आप हो तो शुरुआती तौर पर आपको मुश्किल आएगी। स्टार्टिंग में आपको बेसिक चीज़ ही सिखाई जाएंगी। एग्जाम्पल के तौर पर टैग्स क्या होते हैं, इन्हें यूज़ कैसे करते हैं। इनमें क्या है ना, अगर एक बार तुम इसे समझ गए तो ये आपके लिए बहुत आसान होने वाली है। अगर आप समझ नहीं पाए तो पानी सर के ऊपर से जाएगा। अगर आपको आईआईटी में जाना है, सॉफ्टवेयर डेवलपर, एप्लीकेशन डेवलपर या वेबसाइट बनानी है या उसे डिज़ाइन करना है, तो आपको सिक्स क्लास या अपर क्लासेस में जो भी छोटी से छोटी चीज़ पढ़ाई जा रही है उस पर अपना पूरा फोकस रखो ताकि आगे चलकर आपको कोई परेशानी ना हो। कोडिंग एक ऐसी चीज़ है जिसे अगर तुम हल्के में लेते हो ना तो बाद में वो तुम्हें हल्के में लेगी। इससे अच्छा है अपना पूरा ध्यान उसी पर लगाओ। जितना मैंने देखा है इसमें इंटरेस्ट जितना दिखाओगे उतना अच्छा है। पढ़ाई को लोड की तरह ट्रीट मत करो, मौज से करो। आगे चलकर आप देखोगे कि आपको खुद ब खुद इंटरेस्ट बनने लगेगा। जब मैं स्कूल में था तो हमने कभी ऐसा पढ़ते को नहीं मिला, लेकिन आप लोगों के पास एक मौका है। वो कहते हैं ना, छोटे छोटे बात होया करम मौके मौके की, तो इसे बिल्कुल भी ना मिस करें। कोडिंग में आने वाला टाइम बहुत ज़्यादा स्कोप का है।
आज के टाइम पे सभी चीज़ें एडवांस हो चुकी है, टेक्नोलॉजी बहुत आगे जा चुकी है, जिसे कमांड देने के लिए बड़ी संख्या में कोडर्स की ज़रूरत है। बस आपकी पकड़ स्किल्स पर होनी चाहिए। अगर आप स्कूल लाइफ से ही कोडिंग सीख रहे हैं तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको कॉलेज में जाकर एक बड़ा बेनिफिट देगी। आपको पता भी नहीं होगा और आप कोडिंग में एक्सपर्ट बन गए होंगे। अगर आपको कंप्यूटर लैपटॉप में थोड़ा भी इंटरेस्ट है तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। स्कूल लाइफ से ही सीखने से आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा। ज़रूरी नहीं जो आपको पढ़ाया जा रहा है बस उसी को रिवाइज़ करते रहें। इंटरनेट पर बहुत सारी चीज़ें हैं अवेलेबल है, blogs basic to advance level के ट्यूटोरियल्स हैं, कुछ ट्यूटोरियल पेड हैं और कुछ एकदम यूट्यूब पर फ्री अवेलेबल है। यूट्यूब भैया अब तो रीच बढ़ा दो यार, तुम्हारा प्रमोशन भी कर दिया। अगर किसी में पढ़ते ही लगन रहती है, पढ़ते रहने की लगन रहती है दोस्तों, तो रास्ते अपने आप उसके लिए खुलते चले जाते हैं। बस गोल सेट कर लो, रास्ते की चिंता मत करो। थोड़ा इमोशनल हो गया पर कोई नहीं, fact is fact. H T M L हो गया, सी एस एस हो गया, सी, सी प्लस प्लस, इनकी बुक्स लो, इंटरनेट पर फ्री ब्लॉग्स पढ़ो। कोडिंग के लिए मैं एक ही टिप्स देना चाहूँगा, कभी रट्टा मत मारो। सिक्स से ट्वेल्थ क्लास में बच्चे रट्टा ही मारते हैं और सभी लोग तकरीबन ऐसा ही करते हैं। बच्चों को क्या बोले, अगर आपको रट्टा मारना ही है तो उसे पूरा समझकर उसकी बारीकियों पर ध्यान दो, ताकि रट्टा तुम्हें एक टाइम तक नहीं पूरी ज़िंदगी तक याद रहे। सेकंड, कोडिंग नीड्स प्रैक्टिकल। अगर आप थ्योरी थ्योरी पर ध्यान दे रहे हो तो इसका आपको कुछ समझ नहीं आएगा। सो सिंपल रूल इज़, जितना ज़्यादा प्रैक्टिकल सॉल्व करोगे उतना ज़्यादा ही आप कोडिंग में एक्सपर्ट बनते जाओगे। एंड मैं बस इतना ही कहूँगा कि रट्टा मत मारो, जितना हो सके समझ के पढ़ो और आगे बढ़ो। अगर एक बार आप कोडिंग सीख गए ना तो वेबसाइट डिज़ाइन करना, सॉफ्टवेयर बनाना, एप्लीकेशन डेवलप करना, तो आप यूँ क्रिएट कर देंगे। इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी, आपके किसी काम आई, तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को एकदम फैला दो। स्टे सेफ, स्टे होम। उल्टा हो गया शायद।